हेलो फ्रेंट्स मैं वूपेंद्र एक बार फिर से आप सभी का वेलकम करता हूँ टेक एंड ट्राबल वीवे तो फ्रेंट्स आज का यह वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में मैं आज आपको लूम सोलर के साथ पैनल के बारे सब्सक्राइब करता है इसके बारे में भी हम जानेंगे तो फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करने के लिए आप लूम सोलर की साइट पर इस तरह से आप विजिट कर सकते हैं तो यहां पर आपको यह शार्प पैनल दिख जाएगा लूम सोलर पैनल शार्प 440 वाट का है यह हाइस्ट वाटेश का पैनल है जो कि इंडिया में अविलेवल है और यहां पर यह मोनो पर्क टेखनोलोजी पर बेश सोलर पैनल है उसमें 144 सेल यूज हुए है मतलब पहले जो पैनल आते थे वह उन्हीं पैनल को बीच में से ब्रेक करके हाफ कट कर दिया गया है जो पहले क देखें यहां पैनल है और यहां पर इसमें देखिए कि यहां पर जो उपर वाली जो सीरीज आपको देख रही होगी यहां पर यह पूरी की पूरी जो यहां पर सीरीज है सेल्स की वह सीरीज में अटैच है और यहां पर यह दूसरी जो सेल की सीरीज है वह भी सीरीज में तो इसका friends ये फाइदा होगा कि मालो कोई कबूतर या पेड़ की छाय अगर किसी half part पर पढ़ती है तो उसका half part current generate करता रहता है ये benefit होता है half cut solar panel का और बाकी friends इसमें 9 buswas use हुई है जैसे कि normal solar panel आता है उसमें 5 buswas use होती है buswas जो cell होता है जैसे कि आप देख सकते होंगे यहाँ पर देखें यहाँ पर जो cells है यहाँ पर यह जो cells होते है इनके बीच वीच में आपको चोटी चोटी लाइने देख रही होंगी यहाँ पर यह लाइने यही कहलाती है buswas past तो यहाँ पर यह buswas 9 यूज हुई है 9 इसलिए यूज हुई है 9 ज़्यादा बैटा रहता है क्योंकि यहाँ पर जो current का flow है वो आसानी से हो जाए इसलिए यहाँ पर 9 हुई है लेकिन यहाँ पर आसानी से current का flow हो जाता है तो यह एक अच्छी बात है Loom Solar के 445 पैनल की आईए friends अब हम देखते हैं यहाँ पर और detailing देखिए यहाँ पर 9 बसफार यूज नहीं है 144 सेल है यहाँ पर super high efficiency पैनल मॉडिल है pure monopark self technology यह जर्मनी की technology है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि reducing the impact of shadow from 30% to 16.5% यानि कि जो shadow effect का मैंने बताया था कि अगर किसी भी part में panel के shadow यहाँ पर पढ़ती है तो दूसरा जो part है वो बर्ग करता रहता है इन दोनों जो series में जो part है इनको parallel connect करके यह panel बनाया गया है और friends साथ ही साथ मैं आपको यह भी बताऊंगा कि इस panel का use आप किस-किस in betterment कर सकते हैं और क्या-क्या चीज़े आपको ध्यान में रखनी है तो यहाँ पर यह सारी detailing है यह आप पढ़ सकते हैं कि आप 2 ही panel use कर सकते हैं एक क्लोवाट के system में तो आपको दो ही panel sufficient power generation कर देगा एक क्लोवाट के system में और जिससे आपका जो structure का खर्चा है वो भी बच जाएगा और साथ ही साथ आपको जो lever cost है वो भी कम हो जाएगी और MC4 connector उसका भी खर्चा बच जाता है यह solar panel friends काफी heavy है तो इसके बारे हम देखते हैं कि यह है 24 square feet space required है इसके लिए 24 volt का panel है इसमें 10 years की manufacturing defect warranty मिलती है और 25 years की performance warranty मिलती है performance warranty के बारे में आपको एक booklet मिलेगी उसमें आपको लिखा होगा कि इतने इतने percent तक performance रहनी चाहिए after 10 years, 5 years तो उसके बारे में आप देख लीजिए और यहाँ पर यह panel के technical specification है तो यहाँ पर यह 440 watt का panel है 42 volts इसका maximum voltage है और यह 10.5 ampere यह generate करता है लेकिन इसकी जो VOC है 50 volt है 50 volt होने की बज़र से इस वह panel को आप इसको यूट्यल गानाप्रस का जो 24 volt का model है इसकी जो VOC range है 90 volt तक होती है तो वहाँ पर आप इस panel को यूज़ कर सकते है यह भी काफी अच्छा इंबैटर है उसकी load capacity 800 watt तक है तो आप इस इंबैटर में यानि 24 volt वाले model में इस सार्क solar panel को आप यूज़ कर सकते हो इसमें आप दो solar panel star के यूज़ कर सकते हो तो आपका जो panel के तरफ से total wattage हो जाएगा 880 watt और फ्रेंट्स यहां पर हम देखते हैं इस पैनल का जो weight है 24 kg है और यहां पर इसकी height है 6.9 feet और चौड़ाई है यहां पर 3.4 feet तो इसमें dimension भी दिया हुआ है और यह standard panel है उसके प्रेंट्स दिये हुआ है उसमें warranty five years के मिलती है लेकिन यहां पर देखी फ्रेंट्स 10 year की warranty मिल लही है जो की काफी अच्छा है और इसकी quality यहां पर बुक करते हैं वैसे यहां पर भी आप बुक कर सकते हैं और देखी अभी मैं आपको Amazon पर भी दिखाता हूं देखी फ्रेंट्स यह सोलर पैल Amazon पर भी अविलेबल है यहां पर आपको दो सोलर पैनल पर्चिस करने है 32,000 PLR तो आपको उतने में परेंगे लेगिन लोम सॉलर की साइट पर आपको तोड़ा पर डिस्काउंट भी मिल सकता है ठीक है अगर आप रखो सकता एकि देख सकते हैं यहां को आपको जूमकर के आप देख सकते हैं जो कि मैंने बताया था यूटियल एलफा प्लस और यह है 3KB का इनवेटर आप इन दोना इनवेटर में भी आप जो 375 बार्ट का मैंने जो पैनल बताया था उसकी जगहाँ पर आप यह सोलर पैनल भी आप यूज कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं आने बाली है इन इनवेटर में और यहां यूटियल गामा प्लस में तो यूज करी सकते हैं लेकिन यह सोलर में एमेजॉन से पर्चेस करने से पहले आप पूछ लीजिए कि यह एमेजॉन फुल्फिल प्रोडक्ट है या नहीं है क्योंकि रिटर्न करने में फिर थोड़ी बहुत दिक्कतें आती हैं तो इसलिए सब प्रीजिसिकशन यह यहां पर दिए हैं वह आप देख सकते हैं जो कि लोम सोलर इस पैनल प्रीची जो इस्टीकर लगा होता और यह थीकर है तो यहां पर 450 वार्ट का यह पर fanel है मैक्षीम बोल्ट में यह फ्लोडोड़ीस करता है और फ 4 attrib Google और maximum ampere produce करता है 10.5 ampere, short circuit ampere है 11.1 ampere, short circuit यानि कि जो पैनल की तरफ से दो connector निकल रहे हैं, जैसे कि आपको अभी में दिखाता हूँ, यहाँ पर, देखी यहाँ पर जो दो connector निकल रहे हैं, इनको आपस में अगर add करेंगे, तो यहाँ पर यह जो current produce करेंगे 11 ampere, तो यही होता है short circuit current, जो solar panel के ही positive और negative end को आपस में ही अगर connect करेंगे, तो उस समय अगर हम current को check करेंगे, तो 11 ampere current show करेगा, और यहाँ पर यह इसकी VOC है, 50 और maximum यह है, 1500 बोल्ट के system में आप इसको use कर सकते हैं, तो friends काफी अच्छा solar panel है, नया market में launch हुआ है, आपको use करना च कोड़ा सा heavy होता है, इसलिए आपको structure मजबूत बनाना पड़ेगा, जिससे हवा में यह उड़ना जाए, और friends इस solar panel का by link मैंने description में दिया है, आप description एक बार जरूर चेक कीजिए, वह सकता है, इसके रेट घट भी सकते हैं, तो best by link मैंने description में दिया है, एक बार आप description जरू के लिए, goodbye, take care